नमस्कार, आपका स्वागत है आपके चैनल EXAMVAT पर। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे PISM, IRAM and POLM में डिफरेंस और किसका क्या सिलेबस हो सकता है, किसका क्या पैटर्न है, क्योंकि जितने भी हम वेबिनार्स कंडक्ट कर रहे हैं उसमें रिपीटेडली ये क्वेश्चन आता है कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या PISM क्या है, पॉल साइंस क्या है, IRAM क्या है, इन तीनों में डिफरेंस क्या है, आप किसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या एलिजिबिलिटी है। तो ये प्रॉपर वीडियो उसी के लिए डेडिकेटेड है। सबसे पहले ये तीनों पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड कोर्सेज हैं JNU में। तो फर्स्ट स्टेप is कि ये तीनों JNU में पॉल साइंस से रिलेटेड कोर्सेज हैं। अब आप लोग जानते हैं कि JNU में स्कूल लेवल पे कोर्सेज होते हैं। तो सबसे फर्स्ट पहला school, school of social sciences और दूसरा school, school of international studies. अब पॉलिटिकल साइंस लेवल पे कौन से कोर्सेज इन दोनों स्कूल्स में हैं? ट्रिपल एस में स्कूल है जो उसमें है मास्टर्स इन पॉलिटिकल साइंस, जिसे कहते हैं POLM। ऐसा ही इसमें दो कोर्सेज हैं। नंबर वन is PISM, जिसे बहुत से लोग PSIR भी बोलते हैं। PISM, इसे बहुत से लोग PSIR भी बोलते हैं, जो कि एक UPSC लेवल ऑप्शनल कोर्स है, या इसको मास्टर्स इन IR भी बोलते हैं। याद रखिएगा ये सारे मास्टर्स लेवल कोर्स हैं। एंड लास्टली IRAM या IRAS, IRAM या IRAS। जब आप फॉर्म भरने जाएंगे, जैसे ही JNU की नोटिफिकेशन आएगी, आप यही नाम देखेंगे POLM, PISM, IRAM। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा ये क्या है और क्या नहीं। सबसे पहले POLM की बात कर लेते हैं। POLM में आप पॉलिटिकल साइंस के बारे में पढ़ेंगे थॉरली, उसकी थ्योरीज, उसमें जितने भी थिंकर्स हैं उनके बारे में, उनको में पॉलिटिकल थॉट्स, कॉन्स्टिट्यूशन, ऐसी चीज़ें जो प्रॉपर पॉलिटिकल साइंस में आती है, वो होगा आपका POLM में offered by school of social sciences triple S. फिर बात कर लेते हैं SIS की। सबसे फेमस कोर्स जो है, जो स्टार कोर्स जिसे कहा जाता है, that is PISM, जिसे बहुत से लोग कंफ्यूज करते हैं PSIR से या IR से। इसमें आप IR प्लस पॉलिटिकल साइंस दोनों चीजें पढ़ते हैं, तो इसलिए इसका नाम है PISM, political science with specialisation in international studies. तो ये कोर्स आपका UPSC लेवल कोर्स ही है। तो अगर इन केस आप UPSC के लिए एस्पायर कर रहे हैं तो I would suggest कि आपको PISM के लिए जाना चाहिए। Lastly the course is IRAM. This RA stands for area studies. तो अगर आप एरिया स्टडी, एरिया स्टडी में आप क्या, जो हमारा वर्ल्ड है वो कितने रीजन्स में बटा हुआ है, for example West Asia, Africa, Europe, North America, ऐसे कंट्री वाइज आप स्पेसिफिकेशन में कंट्रीज के बारे में, उनकी पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग के बारे में आप IRAM में पढ़ेंगे। तो इनकेस आप चाहते हैं कि आप किसी एक कंट्री या एक पर्टिकुलर रीजन के बारे में इन डेप्थ में पढ़ें तो IRAM आपके लिए सुटेबल कोर्स है। तो ये तो हो गई उनके डिस्टिंक्शंस की बात। अब एक और इंपॉर्टेंट बात जो बहुत से लोग आपको नहीं बताते हैं या बहुत से लोग को पता नहीं होता है, और जब वो फॉर्म भर लेते हैं, उनका सिलेक्शन हो जाता है, तब वो एक सिचुएशन फेस करते हैं क्या प्रेफरेंसेस की। फॉर इंस्टेंस, जब आप JNU को फॉर्म भरने जाएं तो आप एक बार में तीन सब्जेक्ट्स में फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपने सपोज 1 2 3, नंबर 1 पे आपने PISM रख दिया, नंबर 2 पे POLM एंड नंबर 3 पे IRAS, वो फॉर्म आपसे आपकी प्रेफरेंस पूछता है। तो अगर आपने अपनी प्रेफरेंस ऐसे डाल दी और आपका सिलेक्शन इन तीनों में हो गया, तब आप सोचेंगे कि आपके पास चॉइस मिलनी चाहिए, अब मैं किस में एडमिशन लूँ। जी नहीं, वो चॉइस JNU आपसे पहले ही पूछ चुका है। तो इनकेस आप तीनों में क्लियर कर लेते हैं तो जो आपकी फर्स्ट चॉइस होगी आपको सिर्फ वही सब्जेक्ट मिलेगा, आप बाकी दो के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। तो आप याद रखिएगा कि आप अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी किसको रखना चाहते हैं। अगर आप अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी जिसको रखना चाहते हैं उस पर फर्स्ट पे रखिए, आपको वही कोर्स मिलेगा। इनकेस आपका फर्स्ट प्रायोरिटी वाला क्लियर नहीं हुआ, आपका सेकंड प्रायोरिटी क्लियर नहीं हुआ, आपका सिर्फ एक ही क्लियर हुआ है, तो आपको इसमें एडमिशन मिल जाएगा। तो जब भी आप JNU का जो भी फॉर्म रखें भरें, उसमें अपनी प्रेफरेंस का ध्यान रखें, क्योंकि आप ये सोच के चल रहे हैं कि आप तीनों क्लियर कर लेंगे। इनकेस आप तीनों क्लियर कर लेंगे तो आपको क्या मिलना चाहिए, जो आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी हो। तो अपने फॉर्म भरते वक्त इस चीज़ का ध्यान रखें। और इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है इन चीज़ों से रिलेटेड कि इन तीनों में इन डेप्थ क्या सिलेबस पढ़ाया जाता है, जब आप मास्टर्स लेवल को ज्वाइन कर लेंगे उसके बाद क्या पढ़ेंगे वो हम आगे के वेबिनार्स में चर्चा करेंगे। इस सैटरडे हम ऑलरेडी एक वेबिनार कंडक्ट कर रहे हैं regarding political science in JNU and IR। तो इनकेस आप इंटरेस्टेड हैं, आप और जानना चाहते हैं, आप वेलकम है, आप उस वेबिनार को सैटरडे 5 बजे ज्वाइन कर सकते हैं। और इनकेस आप डायरेक्टली चाहते हैं कि हम क्लासेस के बारे में आपको अपडेट करें तो आप इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना, आपको telegram channel का लिंक मिलेगा। हमारी क्लासेस ऑलरेडी 28 मार्च से स्केड्यूल है, स्टार्ट हो जाएंगी IRAM, PISM और POLM के लिए। तो इनकेस आप इंटरेस्टेड है कि आप डायरेक्ट क्लासेस लेके कोर्स लेके सीखना चाहते हैं तो आप वह कर सकते हैं। इनकेस आपको सिर्फ डाउट्स हैं जो आपको लगता है वेबिनार के थ्रू सॉल्व हो सकते हैं, तो इस सैटरडे 5 बजे special webinar for international relations and political science masters. तो इनकेस आपके पास कोई भी डाउट है, feel free to ask and मिलते हैं फिर वेबिनार में ही। तो see you on the next one. Thank you.